आज हम बात करने वाले हैं exhaust के उपर exhaust का perfect time क्या होता है change करने का exhaust से क्या क्या effect होते है गाड़ी में, engine में, mileage में तो यह जो लोगों की mentality है point of view है exhaust को लेके वो सारी चीज़े इस video में cover करने वाले है और बहुत लोगों के बहुत सारे questions आते है क्योंकि मेरी वीडियो भी बहुत सारी है एक्सार सालेंस के ओपर मैंने बहुत सारे वीडियो बना रहे हैं तो कोश्चिन भी यह सबसे ज़्यादा कॉमन कोश्चिन होता कि परफेक्ट टाइम क्या है और इस ते इफेक्ट पढ़ता है नहीं बढ़ता है तो यह दूनों कोश होना का मैंने बसे चाहिए है और इस जो कोश्चिन आता है और परदा शैक्सार्ट कर आड को अपढ़ता है कुर अखाष्ट, सब्सक्राण और नहीं करना चाहिए तो नाई रॉर साउंड है नाई डुक डुक साउंड है तो फिर रॉल एंफील को जब भी हम इमाजन करते हैं तो आमको एक साउंड फील आता है एक जब आप आग बंद करके भी रॉल एंफील करेंगे तो एक डुक डुक की साउंड आती है चाहे वो रॉर साउंड हो पंजाब से किस दे मिले वो एक साउंड रहना चाहिए बढ़ हाँ लीगल इलेगल का पॉइंट अफ यू डिस देन वो डोटली आप कर रहेगा मेरा सिर्फ पॉइंट अफ यू मैं आपको शियर कर रहा हूं दोस्तों एक्जॉस चेंज करना येस एक्जॉस चेंज करना चाह प्रेश चेंज दोस्तों कहले तो यहां गयर हो अजब चैएंट जेते हैं शनक्ति gebracht रहेक उनक्याइब दोस्तों नेक्ट सेय स्थियो में अच्छा को आगयर्यद जे इसके मिल garlic का दोगतेяться औरह मिलें इसे हुर्ण टाल्यं कि उपनाते हैं टीक्ल्त है उतरस वहक्ड यतर आपको बैक पेश्न नहीं मिल पाती है तो आप लोग उसको ठोटल दे तो ताकि वो पिक अप को गेन कर सके जो पिक अप ड्रॉप हो यहां गेन कर सके इसके वएसे जो गेंग पार्ड होता है वो उसमें ज़ादा तेल जलता है तो आफ़ेज आपकी रिड्यूस होती है दोस् राओस्टो प्रोलम होगा प्रोलम फेस करने घूत समय अब जा लगाए लगाने करें अगर पधेशन को घंड All गेकृ débदर शाया है मेरे point of view से 1000 ज dau है 1000 किलोमेटर मन्य एक साहूचन को मूझे भाऊने का थे ऑ है ऑस हरा माद रहीम में ले गए Ev只是 builds तो एसेम्बल होती है कही जगा है तो आपको सफर करना पर सकता है क्योंकि वैरंटी नॉर्म्स में क्लेली मेंशन ना है कोई भी मौडिफिकेशन तो एक्सास्थ जाता है तो अगर आपने वह किया है तो वैरंटी लैप्स हो जाती है तो इसलिए बोलते हैं कि सुनस्षीत कर लीजिए, कनफर्म कर लीजिए कि गाड़ी में कोई major problem जो है वो नहीं होना चाहिए अगर minor चोटे-मोटे problem है, वो नहीं होना चाहिए, अगर minor चोटे-मोटे problem है, बट major engine related कोई बड़ा problem है ताकि आप गाड़ी को एक बार अच्छा राइड कर ले, 1000 km अच्छा रहता है, कोई major issues है तो वो identify हो सकते हैं तो I hope सारे questions के answer मिल चेकोंगे आपको, अगर मैं इसको थोड़ा short में खतम करूँ तो exhaust change कर सकते हैं ठीक है, बट वो ही है अभी जो चलान का problem है, इसको प्रोड़म से आप सिटी कंडिशन के साफ से देख के चलाईए, उसको change करिए and second, कोई effect, pick-up कम होता है, pick-up को gain करने के लिए कई लोग जो normal ride करते हैं, उनको कोई प्रोड़म नहीं हाती and the third, 1000 km पाद चलाईए, कई लोगों के point of view है 5000 km, कई लोगों बोलता है कि first service के पे, वो totally आपर depend करता है मगर मेरा clearly कहना है कि 1000 km पाद चलाईए, या first service, first service भी okay, first service तक भी आप identify कर सकते हैं दोस्तों यहां वीडियो को end करते हैं, आपका point of view क्या है इसको लेके, exhaust को लेके मुझे जरू शेयर करिए and कोई suggestion है तो comment section totally open है and यहां तक वीडियो को देख लिया है, तो subscribe and share जरू करेगा दोस्तों से ताकि आपके जो दोस्त है या family है या फिक किसी brother के पास royal field है और इसके mind में अगर यह चीज है कि exhaust के बार में कोई भी questions है तो इस वीडियो में cover हो जाएगा तो दोस्तों ख्याल रखे, ध्यान रखे और देखते रहे बुलेट crew ऐसी बहुत सारे infinite vlog अपके लिए आते रहेंगी, बाई झाल